इस संसार में पताए मा का बलिदान तो कोई उसकी तुलना ही ने की जा सकती बहुंसी भववें ऐसी होती हैं आते ही ज़्यारी कर लेंगी बेटा को मां से अलग कर देंगी और जब बेटा मां के पास जाता है तो बहु कलेश करती है कि तुम मां के पास गए ते तनुखा में से गजुद्य के आयोंगे और जी बात मैं पतो चलिया है न तो मा अपने बेटा ते कहती है तु में पास मत्याव करेगी ना उतो ते कलेश करते है ना मोई नहीं चाहिए में तो हाथ पाम चल लाए है में तो भगवान जब गुजारों करेगा पर तो ते कलेश होए जे बात मोई अच्छी नहीं लगती बेटा तो मेरे पास मत्याव करेगी और तनुखा मिलो करेगी तब तो बिलकुल मत्याव करेगी अपने पाले परो से बेटा को दूसरी की लड़की के हातों में दान कर देती है ये जूटी बात है कि लोग कन्या दान करते है सच बात तो ये है कि असलियत में तो मा अपने बेटे को उस कन्या को दान कर देती है कि जा ले जा असली बात तो यह है कन्या तो उस घर की मालकिन बन जाती है दान तो मा करती है कि ले आज से मैंने अपनो बेटा तो देदा पारे और मैंने पैदा मैंने करे और बड़ो मैंने करे और दूद मैंने प्याए और सुख तूले जाकि दौलत तूले जाकि कमाई तूले जाको संग तूले जाके मकान तूले जाके खेतन तूले और जाईके जाईके नहीं जो मैंने कमाये अपनी जिन्दगे वीर जन्दगी भर बहुए तू ले ये मा का बलेदाने इस दर्थी पर कोई कर सकता है लेकिन मुझे दर्थ तब होता है दुख तब होता है जो मा इतना सब कुछ करती है उसके बाद उलाद जब कमाके लाती है और कभी कभी घर पे आवे है और मा इंतजार करती है कि छोरा आए रहो है तो दो-चार हजार रुपया तुम्हें हाथे पे धरिके जाएगो छोरा आए रहो है और छोरा जो कहके चले जाए कि मम्मी पे का कमी है मापे का कमी है महिया पे तो खेत है महिया पे इनकम आ रहे है फ़लानी चीज है रहे है महिया पे तो सोनो है महिया पे का कमी है ऐसे कपूतों को तो मैं चाहता हूँ कि आग लगा करके मार देना चाहिए तो यह कह महिया पे क्या कमी है जा मईया पर तो कोई कमी ना है और तेरे घर में के मईया वैटी है जा तू ब्याहे किलायो का है ता पर सब कमी कमी है से ले लेकर तू तू बईया दे रहा है मालना बाप पर कमी कमी है और तेरी मईया पर कोई कमी नहीं है ऐसी ओलाद को तो चुलू बर पानी में डूब के मर जाना चाहिए जिसने नौ महीना राखा पेट में उसके सामने कहता है कि मा पे का कमी है जिसने दूद प्या करके बड़ो करें मा खुद भूकी रही, खुद दूद नहीं पिये लेकिन बाल करने प्याए और वो उलाद कह द WiFi ऐसी ओलाद को तो कुभा में डूब के मर जाना चाहिए तू जईकिल जई जई दिना के लिए पैदा करें सब्दे सुनावे के लिए पैदा करें कहा है अरे तू मा पे देगो, मा के जोर जोर के धरेगो तो मा कोई सरापी पे थोड़े ही जा रही है जोर जोर के दर के तो यह दे जाएगी अंतिम में कचुछ चीज बनावेगी तो तेरी भहुए ही दे जाएगी है तो कुछ तो छोड़े के जाएगी माँ कहीं मा करेगी तेकार है उनका पूतों को जो माबाप को एसी बाणी कहते हूं उनकी जीव में कीना नहीं पड़ता है उनकी जीव में आग नहीं लगती जो मां से कहते हैं कि मां को क्या जरूरत है तू ब्याय के लायों का यह सब जरूरत है पूरी तनुखा पूरो भंड पूरी पैंसन और पूरो जितनों जो बाद में आता है रिट पूटां को है, boxes माबाप ये दानु कर ले दुनिया में नहीं कर रहे तो भा। रखकार है अभ्य से उलादों को जो अपने माबाप माबाप खेसाने दिजाएद खड़ी रह जाती और वे मन की जान लेते हैं कि हमने कहीं हो जिना ही करेगो ताते उनकी कहने की हिम्मत भी नहीं पड़ती है जिस्तुरा छोड़ी में घूम रहे हैं मरस्डीज में घूम रहे हैं और मबाव रफटे पड़ा है उनके माबाप फखनः पनई आ हैं ऐसे उलाद को तो परमात्मा भी जमा नहीं करेगा ध्यान रखना क्योंकि उस समय माबाप ने खुद ने सुख नहीं वो गए थे जिस समय तुम को सुख दिया था माबाप ने सुख नहीं वो गए लेकिन तुम को सुख दिया और आज जब तुमारा सुक्ष, तुमारा जीवन तुम पे समपत्ती आई तो तुम ने खुद अपने सुक की चिंता करी अपने माबाप के सुक की चिंता नहीं करी देखा रहे हो सौ लाग तो बेटा तो वो है जो सुक खुद भोग रहे हैं उससे पहले अपनी मा को सुख देने की कोशिस करते है और मा को अपना देवता मानते हैं मा को अपना भगवान मानते है बेटा तो वो है पत्नी से ये कह देते हैं कि देख मुझे मेरी मा की सेवा करनी है या तो तू कर ले और तू नहीं करेगी तो फिर मैं अपने हातन ते अपने मा की सेवा करूँगा मैं मा के लिए जीता हूँ तेरी राजी हो तो रहे और नई राजी हो तो जा अपने गर अवला तो वो है साब